नमस्कार दोस्तों, ashus cooking magic से मैं आशु आज आप सबके लिए पनीर की बहुत ही लाजवाब रेसिपी लेके आई हूँ। पनीर की सब्ज़ी तो आपने वैसे बहुत तरीके से खाई होगी, लेकिन एक बार मेरे तरीके से पनीर शिमला मिर्च की ये वाली सब्ज़ी बना के खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए देखते हैं पनीर शिमला मिर्च की ये लाजवाब सब्ज़ी कैसे बनाते हैं।
सबसे पहले हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं कि हमने 250 ग्राम फ्रेश पनीर लिया है और ये पनीर हमने इस तरह से मोटे मोटे पीसेस में काट लिया है। एक बड़ा शिमला मिर्च लिया है जिसके कि बीज हटा के मैंने इस तरह से स्क्वायर पीसेस में काट लिया है और एक बड़ी प्याज ली है जिसको कि मैंने इस तरह से चंक्स में काट लिया है। तो ये तैयारी हमने पहले कर ली है। इसके बाद हम पनीर को मैरिनेट करेंगे। तो चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और चुटकी भर ही हम इसमें नमक डाल देंगे। इससे पनीर का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अगर आपके पास नींबू हो तो आप आधा चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों का अच्छा सा कोट कर देंगे पनीर के ऊपर और अभी हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा और मैंने तीन मोटे लहसुन लिए हैं। अगर आपके पास पतले लहसुन है तो आप पाँच लहसुन की कली लीजिएगा। इन सबको हमने पीस के टमाटर की प्यूरी तैयार कर ली है। तो लहसुन, अदरक, टमाटर की प्यूरी तैयार हो चुकी है, इसे अभी हम साइड में करते हैं। एक बोल में हम मसाला तैयार करते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हमने एक चम्मच लिया है भर के। इससे रंग बहुत अच्छा आता है और ये खाने में तीखी कम होती है। आप इसकी जगह पे रेगुलर जो लाल मिर्च पाउडर होता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो आधा चम्मच डालिएगा। एक से डेढ़ चम्मच हम पिसी धनिया का पाउडर डालेंगे। धनिया का पाउडर थोड़ा ज़्यादा पड़ता है। इन सारे मसालों में हम वन फोर्थ कप पानी डाल के मिक्स कर देंगे और इसको फुला के रख देंगे। मतलब इसको हमें सोक करके 10 मिनट के लिए रखना है। इस तरीके से अगर आप सब्जी बनाएंगे तो आपकी सब्जी का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और ये बहुत पुराना मेथड है, हमारी दादी नानी के ज़माने से ये मेथड चला आ रहा है। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। तो चलिए सारी तैयारी हो चुकी है, अब हम बनाते हैं सब्जी। तो यहाँ पे हमने एक पैन को गैस पे रख दिया है। टू टेबल स्पून सरसों का तेल डाल रहे हैं। आपके पास कोई भी कुकिंग ऑयल हो आप यूज़ कर सकते हैं। सरसों का तेल जैसे ही खूब गर्म हो जाएगा हाई फ्लेम पे, यानी कि मीडियम फ्लेम पे हमने तेल को गर्म किया है, तो हमने इसमें शिमला मिर्च और प्याज जो चंक्स में काटी थी वो डाल दी है। यहाँ पे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे एक मिनट तक प्याज और शिमला मिर्च को सौते करेंगे। हमें इतना कुक करना है कि बस इसमें क्रंच मेंटेन रहे, इसको हमें ओवर कुक नहीं करना है। लगभग एक मिनट तक हम इसको लगातार चलाते हुए इस तरह से सौते करेंगे। तो यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च अच्छे से सौते हो चुकी है। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो करके इनको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं।
जो बचा हुआ तेल है उसमें हम आधा चम्मच खड़ी धनिया को क्रश करके डाल दिया है। खड़ी धनिया का तड़का बहुत अच्छा लगता है पनीर की सब्ज़ी में। इसको हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद जो हमने पनीर मैरिनेट करके रखा था मसाले के साथ, उसको भी अब हम इसमें हल्का सा सौते करेंगे, लगभग एक मिनट से कम, ठीक है। लो टू मीडियम फ्लेम पे हम धनिया के साथ तड़का दे के पनीर को हम अच्छे से सौते करेंगे इस तरह से टॉस करते हुए। तो पनीर को हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, लाल नहीं करना है और ना ही हमें इसे बहुत ज़्यादा मतलब पकाना है। बस एक मिनट से ज़्यादा हमें इसे नहीं सौते करना, अल्टा पल्टी कर लेंगे। पनीर लाल नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर पनीर बहुत ज़्यादा लाल हो जाएगा तो आपका पनीर टाइट हो जाएगा खाने में। तो बस एक मिनट हो चुका है, बहुत अच्छे से पनीर सौते हो चुका है। तो अब हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है पनीर। तो जिस प्लेट में हमने शिमला मिर्च और प्याज को निकाला था, सेम उसी प्लेट में हम पनीर को भी निकाल लेंगे। तो ये देखिए ये सारी चीज़ें हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है, सौते हो चुकी है, तैयारी हो चुकी है। तो अब हम इन सारी चीज़ों को रखते हैं साइड में। तो चलिए फटाफट ग्रेवी तैयार करते हैं। सेम उसी पैन में हम दो चम्मच सरसों का तेल और डालेंगे और सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। यहाँ पे मैं आपको कुछ खड़े मसाले दिखा रही हूँ। दो इलायची ली है छोटी सी, दालचीनी का एक इंच का टुकड़ा, दो लौंग ली है, एक चम्मच ज़ीरा और दो से तीन सूखी लाल मिर्च ली है। बस इन्हीं खड़े मसालों को हम तड़का देंगे, इससे ज़्यादा हम खड़े मसाले नहीं डालेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, तेज़पत्ता, दालचीनी, इलायची, लौंग, ज़ीरा और सूखी हुई लाल मिर्च का हमने तड़का दे दिया है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखिएगा, नहीं तो ये खड़े मसाले जल जाएंगे। हमें बस 30 से 40 सेकेंड इन खड़े मसालों को अच्छे से फ्राई करना है। इसके बाद मैंने एक बड़ी प्याज ली थी जिसको कि महीन महीन चॉप कर दिया है। इसको भी डाल के हम लो टू मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट खूब अच्छे से फ्राई करेंगे। यहाँ पे हमें प्याज को बहुत अच्छा फ्राई करना है, तो लगभग इसे दो से तीन मिनट लगेगा। प्याज हल्की सी जब लाल हो जाएगी, हमें इतना फ्राई करना है क्योंकि इस सब्ज़ी में प्याज अच्छे से हमें पकानी है। तो ये देखिए लगभग दो से तीन मिनट हो चुका है, प्याज का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, प्याज बहुत बढ़िया से फ्राई हो गई है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। हमें प्याज को इतना पकाना है। तो बस इसी टाइम पे हम इसमें एक चम्मच बेसन डालेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा, एक चम्मच से ज़्यादा हम बेसन नहीं डालेंगे। बेसन को अच्छे से भून लेंगे लगभग एक मिनट तक लगातार चलाते हुए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात का ध्यान रखिएगा, ये काम हम लो फ्लेम पे करेंगे। गैस की फ्लेम को हमने लो कर रखा है और बेसन हमने सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच लिया है, इससे ज़्यादा बेसन नहीं डालिएगा, नहीं तो आपकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी।
तो लगभग एक मिनट हमने बेसन को प्याज के साथ अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं जो हमने सोक करके मसाले तैयार किए थे, हल्दी, मिर्चा, धनिया पानी के साथ उसको हमने डाल दिया है दो से ढाई चम्मच। तो ये मसाले सोख होके डाल दिए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे जिससे कि मसाले जले नहीं। लो टू मीडियम फ्लेम पे इन मसालों को भी हम अच्छे से भूनेंगे लगभग एक से डेढ़ मिनट, लेकिन इसको हम चलाना नहीं बंद करेंगे। लगातार चलाते हुए इन मसालों को हम अच्छे से भुनाई करेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि ये मसाले फूल जाएंगे, क्योंकि जब ये मसाले खूब अच्छे से भुन जाते हैं तो ये फूल जाते हैं। तो दोस्तों एक बार आप मेरे तरीके से इस तरह से आप सब्जी बनाएं, आपको बहुत अच्छी लगेगी। डेढ़ मिनट हो चुका है, मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें टमाटर, लहसुन, अदरक की प्यूरी डाल देंगे, साथ ही में हम नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, और दो से तीन हरी मिर्च आप जितनी खाना पसंद करते हो आप काट के डाल दीजिए। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अब हमें इन मसालों को बहुत अच्छे से भुनाई करनी है, लगभग पाँच से सात मिनट ढक के। बीच-बीच में हम इनको खोल के अल्टा पल्टी भी करते रहेंगे। तो ये जब मसाले हमारे बहुत अच्छे से भुन के तैयार होंगे तभी हमारी ये पनीर की सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। तो बहुत अच्छे से हमने नमक को इसमें मिला दिया है। अब हम इसे ढक देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे पाँच से सात मिनट इन मसालों की भुनाई करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स इसको ढक के हम छोड़ के भूल नहीं जाएंगे, बीच में हम इसको तीन चार मिनट बाद फिर से खोल के देखेंगे कि मसाले नीचे से लग तो नहीं गए हैं। इनकी अल्टा पल्टी करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से इन मसालों को एक बार खोल के चला लिया है। तो अभी मसाले में कसर बाकी है, थोड़ा इसकी और भुनाई होना चाहिए। तो अभी हम इसे फिर से ढक देते हैं। तीन से चार मिनट बाद फिर हम इसे चेक करते हैं। तो लगभग टोटल पाँच से सात मिनट हमने इन मसालों को भूना है। यहाँ पे मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं और मेरे किचन में बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब भर के कसूरी मेथी। ये पनीर की सब्जी की बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। गरम मसाला डालेंगे आधा चम्मच, और ये गरम मसाला मेरा खुद का घर का बनाया हुआ है और इसकी जो रेसिपी का जो लिंक है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश दूध की मलाई। तो दो से तीन चम्मच मैं यहाँ पे दूध की फ्रेश मलाई डाल रही हूँ। आप चाहें तो कुकिंग क्रीम भी डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों को भी हम मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद हमने जो पनीर, शिमला मिर्च और प्याज को सौते किया था, फ्राई किया था, इनको भी अब हम इसमें डाल देंगे और हल्के हाथों से अल्टा पल्टी करते हुए इन सारे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रखिएगा कि पनीर के पीसेस टूटे नहीं, अच्छे से हमने इनको मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, इकट्ठे पानी हमें नहीं डालना है। तो लगभग आधा आधा से पौन कप हम पानी डाल के पहले इसको चेक करेंगे ग्रेवी की कंसिस्टेंसी। अगर आपको सब्जी थोड़ी गाढ़ी खानी है तो पानी आप कम डालिए, अगर आपको थोड़ा सा पतला रस्सा खाना है तो पानी आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। वैसे ये सब्ज़ी थोड़ी सी गाढ़ी अच्छी लगती है तो मैंने टोटल यहाँ पे एक कप पानी डाला है, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके डाला है, इकट्ठे पानी मत डालिएगा। अच्छे से हमने देखिए पानी को सब्जी और मसालों में अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो सब्जी की रंगत आप देख सकते हैं बहुत ही लाजवाब है। अब हमें सब्जी को ढक के लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए कुक करना है। बहुत ज़्यादा हमें सब्जी को अब नहीं पकाना है, बस लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए हम इसको अच्छे से कुक होने देंगे। पाँच मिनट बाद हमारी पनीर शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो इसकी सब्ज़ी की आप रंगत देख सकते हैं, सब्ज़ी का टेक्सचर देख सकते हैं। आपको देख के ही पता चल रहा है ये सब्ज़ी कितनी लाजवाब बनी है। बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनी है। शिमला मिर्च प्याज ओवर कुक नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट मसाले की ग्रेवी भी तैयार है। बस अब इसमें हम हरी धनिया से गार्निश कर देंगे। गैस की फ्लेम को अब हम यहाँ पे बंद कर देंगे और इस सब्जी में धनिया की पत्ती को अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे हमारी पनीर शिमला मिर्च की ये लाजवाब सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। इस सब्जी को आप रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खाइए, आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। सिंपल घरेलू मसालों के साथ हमने ये सब्जी बनाई है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए घर का बना हुआ खाना खाइए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए। Bye bye and take care.